नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं सबसे तेजी से बढ़ता डिजिटल चैनल HS News. इस पे मैं रोजाना लेके आता हूं सिर्फ आपके लिए गुड लक राशिफल, जिससे आपके दिन की शुरुआत अच्छी हो और आपके जीवन में खूब तरक्की मिले। लेकिन मित्रों, इस कार्यक्रम को देखने के लिए ज़रूरी है आप इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें यूं ही अपना प्यार देते रहें। आज का पंचांग विक्रमी संवत 2076, आज का दिन बुधवार का है। आज के दिन का सूर्योदय सात बज के छह मिनट पे होगा। फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष, आज की तिथि चतुर्थी है, दोपहर ग्यारह बज के उनतालीस मिनट तक है। इसके बाद पंचमी तिथि का मान है। आज का नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी है, जो देर रात ग्यारह बज के तिरालीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद हस्त नक्षत्र का मान है। आज का अभिजित मुहूर्त कोई नहीं है, क्योंकि बुधवार के दिन अभिजित मुहूर्त शुभ नहीं होता, इसलिए यहाँ पे हमने अभिजित मुहूर्त का मान नहीं दिया है। आज का शुभ मुहूर्त दोपहर दो बज के पच्चीस मिनट से प्रारंभ होकर के तीन बज के नौ मिनट तक है। आज के दिन का राहु काल दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट से प्रारंभ होकर के एक बज के अट्ठावन मिनट तक है। आज के दिन का दिशाशूल उत्तर की ओर है। यदि आवश्यक यात्रा है तो आज के दिन तिल या धनिया खा के आप यात्रा कर सकते हैं, दिशाशूल का परिहार होगा। आज का त्योहार, आज संकष्टी चतुर्थी व्रत है। आज के दिन भगवान गणपति का पूजन, अर्चन, वंदन, अभिनंदन करने से निश्चित रूप से हर व्यक्ति को ज्ञान की प्राप्ति होती है और सारे विघ्न दूर हो जाते हैं। अब बात करते हैं मेष से लेके मीन तक के राशिफल की। मेष राशि, आज के दिन अपने छुपे हुए शत्रुओं से विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अपने मन की बात या अपने कार्यों को किसी के साथ शेयर ना करें, अन्यथा धोखा खा सकते हैं। विशेष रूप से अनावश्यक बात विवाद से आज के दिन दूरी बनाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ भोग विलास वाली चीजों से आज के दिन दूरी बनाएं। आज के दिन क्या करना चाहिए जिससे आज का दिन मंगलकारी सिद्ध हो? आज के दिन भगवान काल भैरव का स्मरण करते हुए काल भैरवाय नमः इस महामंत्र का सात बार पाठ करके दिन की शुरुआत करके देखें, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक नौ, शुभ रंग लाल।
वृषभ राशि, व्यापारी लोग अपने व्यापार की उन्नति के लिए कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। नौकरी करने वालों के लिए आज का दिन सामान्य रह सकता है। किसी भी कार्य में धन निवेश के लिए आज का दिन उत्तम साबित हो सकता है। तो आज के दिन क्या करना चाहिए जिससे कि आज के दिन के कार्य आपके सुंदर से सुंदर बने? आज के दिन भगवान गणपति का स्मरण करते हुए विघ्न विनाशिने नमः इस महामंत्र का सात बार पाठ करें, फिर दिन की शुरुआत करके देखें। भगवान गणपति की कृपा से आज का दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक एक, शुभ रंग सफेद। मिथुन राशि, आज के दिन आप तनाव व समस्याओं से निजात पा सकते हैं। माता पिता की ओर से धन प्राप्ति के अच्छे योग बने हुए हैं। वाहन आदि खरीदने के लिए आज का दिन उत्तम है। तो आज के दिन क्या करें? आज के दिन भगवान शिव का स्मरण करते हुए ओम नमः शिवाय इस महामंत्र का ग्यारह बार पाठ करें। भगवान शिव की कृपा प्राप्त होगी तो दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक दो, शुभ रंग हरा। कर्क राशि, आज के दिन आप थकान व आलस्य के हो सकता है शिकार बने, परंतु आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होती रहेगी। धन प्राप्ति के लिए हो सकता है कड़ा संघर्ष करना पड़ सकता है। यदि आप पूरे आत्मविश्वास के साथ अपने कार्यों में लगे रहेंगे या प्रयास करते रहेंगे तो निश्चित रूप से सफलताएं आपके हाथ में होंगी। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन भगवान हनुमान जी महाराज का स्मरण करें। अंजनी पुत्राय नमः इस महामंत्र का सात बार पाठ करें। आज के दिन हनुमान जी महाराज की कृपा प्राप्त होगी तो दिन तो शुभ होगा ही होगा। आज के दिन का शुभ अंक तीन, शुभ रंग सफेद। सिंह राशि, आज के दिन आप जोश व हिम्मत के साथ कुछ असाधारण कार्यों में अपना हाथ आजमा सकते हैं। छोटी मोटी यात्राओं का भी योग बना हुआ है, जिससे आर्थिक स्थिति सामान्य होती चली जाएगी। जीवन साथी के साथ अनावश्यक वाद विवाद से आज के दिन बचना चाहिए, अन्यथा तनावग्रस्त भी हो सकते हैं। आज के दिन क्या करें जिससे ये सब ना हो? आज के दिन माता सरस्वती का स्मरण करते हुए सरस्वत्यै नमः इस महामंत्र का सात बार पाठ करें। माता सरस्वती आपके जीवा पे बैठ के दिन को मंगलकारी सिद्ध कराएंगी। आज के दिन का शुभ अंक एक, शुभ रंग सुर्ख लाल।
कन्या राशि, आज का दिन सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन साबित हो सकता है। मान सम्मान पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। व्यापारियों के लिए तो अनेक लाभ की संभावनाएं बनी हुई हैं, परंतु आत्मनिर्भरता बनाए रखें। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन भगवान भगवान नारायण तथा माता लक्ष्मी का स्मरण करें। स्मरण करते हुए ओम लक्ष्मी नारायणाभ्याम नमः इस महामंत्र का सात बार पाठ करें। फिर दिन की शुरुआत करके देखें, भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की कृपा बनेगी, दिन शुभ होगा, दिन कल्याणकारी होगा। आज के दिन का शुभ अंक दो, शुभ रंग हरा। तुला राशि, आज के दिन आपका कुछ खर्च आय की अपेक्षा कुछ अधिक रह सकता है, परंतु जीवन साथी से संबंध मधुर बनाए रखें। साथ ही साथ आज के दिन व्यर्थ वाद विवाद से बचें। आज के दिन क्या करें? आज के दिन माता महालक्ष्मी का स्मरण करें। माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए ओम गज लक्ष्मी नमः इस महामंत्र का सात बार पाठ करें। माता लक्ष्मी की कृपा बनेगी। आज का दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक तीन, शुभ रंग सफेद। वृश्चिक राशि, आय तथा व्यय सामान्य रहेगा। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन सामान्य रह सकता है। प्रेम संबंधों में सुधार होगा, परंतु संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार आपके आज के दिन को आनंदित बना सकता है। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन भगवान कुबेर का स्मरण करते हुए कुबेराय नमः इस मंगलमयी मंत्र का सात बार पाठ करें। फिर दिन की शुरुआत करके देखिए, भगवान कुबेर की कृपा प्राप्त होगी तो आज का दिन निश्चित रूप से आपके लिए शुभकारी तथा कल्याणकारी रहेगा। आज के दिन का शुभ अंक चार, शुभ रंग लाल। धनु राशि, कार्य स्थिति में सुधार होगा तो चिंताओं से मुक्ति मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन आज के दिन किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति या राजनैतिक व्यक्ति के द्वारा आज आपकी सहायता की जा सकती है। आज के दिन लग्जरी चीजों से सुख के प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। तो आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन अपने घर के बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें, उनका पैर छू करके आशीर्वाद लेकर के फिर दिन की शुरुआत करके देखिएगा, दिन कल्याणकारी होगा, अर्थकारी होगा, मंगलकारी होगा। आज के दिन का शुभ अंक पांच, शुभ रंग पीला। मकर राशि, आज का दिन आपके लिए विशेष शुभ रह सकता है। उम्मीदों से अधिक धन कमा सकते हैं तो मन तो खुश रहेगा ही रहेगा। कोई भी नया कार्य शुरू करने के लिए आज का दिन अति उत्तम है। मानसिक परेशानियों से आज के दिन बचने की जरूरत है।
मकर राशि, आज का दिन आपके लिए विशेष शुभ है। उम्मीदों से अधिक धन भी कमा सकते हैं। कोई नया कार्य आज के दिन शुरू कर सकते हैं। कार्य उत्तम होगा, कार्य का परिणाम आपके पक्ष में होगा, परंतु मानसिक परेशानियों से दूरी बनाने की आवश्यकता है, अन्यथा पूरा का पूरा दिन खराब हो सकता है। क्या करना चाहिए? आज के दिन अपने घर के देवी देवताओं का स्मरण करें, पूजा पाठ करें, साथ ही साथ किसी पास वाले मंदिर में भगवान का आशीर्वाद लें, टीका चंदन लगा के दिन की शुरुआत करके देखें, निश्चित रूप से दिन आपके पक्ष में होगा। आज का दिन का शुभ अंक छह, शुभ रंग काला। कुंभ राशि, आज के दिन वाहन चलाते हुए विशेष सावधानी बरतें। किसी भी कार्य में निवेश करने के लिए आज का दिन उत्तम नहीं है, इसलिए आज के दिन कोई नया कार्य जहां तक हो सके ना करें। अनावश्यक तनाव से आज के दिन बचे रहने की जरूरत है। प्रेम प्रसंग में आज के दिन सफलताएं प्राप्त हो सकती हैं। आज के दिन क्या करना चाहिए? आज के दिन भगवान महामृत्युंजय का स्मरण करें। भगवान महामृत्युंजय के स्मरण करने से तमाम विघ्न बाधाएं दूर हो जाएंगी। साथ ही साथ ओम महामृत्युंजयाय नमः इस महामंत्र का तीन बार पाठ करके दिन की शुरुआत करके देखें, दिन शुभ होगा। आज के दिन का शुभ अंक तीन, शुभ रंग काला। मीन राशि, आज के दिन जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त हो सकता है। मीन राशि, आज के दिन जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त हो सकता है। जमा पूंजी को बढ़ाने के लिए आज का दिन आपके लिए श्रेष्ठ साबित हो सकता है। व्यापारियों को कोई नया साझेदार मिल सकता है जो उनके व्यापार को निश्चित रूप से आगे बढ़ा सकता है, परंतु स्वास्थ्य अनुकूल नहीं दिख रहा है, इसलिए नियमित व्यायाम करते रहें। साथ ही साथ आज के दिन क्या करें? आज के दिन नारी शक्ति का सम्मान करें। माता दुर्गा का स्मरण करते हुए दुर्गा देव्यै नमः इस महामंत्र का पाठ करके दिन की शुरुआत करें। दिन शुभकारी, कल्याणकारी, अर्थकारी हो सकता है। आज के दिन का शुभ अंक आठ, शुभ रंग पीला। आज का यह कार्यक्रम यहीं समाप्त होता है मित्रों। मैं आपके लिए फिर लेके आऊंगा गुड लक राशिफल, लेकिन पॉलिटिक्स, स्पोर्ट, बिजनेस की तमाम खबरों को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।